नमस्कार, मैं कशिश, आप देख रहे हैं next9spiritual। shardiya navratri के आखिरी दिन महानवमी पर पूजा हवन किया जाता है। महानवमी पर हवन करने से ही नवरात्रि में की गई maa durga की पूजा आराधना का पूरा फल मिलता है। इस साल आश्विन महीने की नवरात्रि की नवमी आज 14 अक्टूबर 2021 को मनाई जा रही है। इस दिन हवन पूजन करने के अलावा kanya pujan भी किया जाता है। कन्याओं को भोजन करा के उन्हें भेंट भी दी जाती है और साथ ही महानवमी के दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा होती है। महानवमी हवन का शुभ मुहूर्त की बात की जाए तो 13 अक्टूबर को रात आठ बज के सात मिनट से शुरू होकर 14 मिनट को शाम छह बज के बावन मिनट तक है। इस दौरान पूजा के लिए शुभ मुहूर्त ब्रह्म मुहूर्त में सुबह चार बज के बयालीस मिनट से पाँच बज के इकतीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह चौवालीस से लेकर साढ़े बारह बजे तक। साथ ही इस बार 14 अक्टूबर को सुबह नौ छत्तीस बजे से पूरे दिन रवि योग भी रहेगा। अब पूजा कैसे करनी चाहिए तो बता दें कि नवमी के दिन सुबह जल्दी नहाकर साफ कपड़े पहने, माँ सिद्धिदात्री के लिए प्रसाद तैयार करें, माँ को भोग में नवरस युक्त भोजन और 9 प्रकार के फूल फल चढ़ाने चाहिए। इसके बाद धूप दीप जलाए, माँ की आरती करें। नवमी के दिन माँ के बीज मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए, इससे भक्त की सारी मनोकामनाएं पूरी होती है। इसके साथ ही पूरे विधि विधान से हवन करना चाहिए। आखिर में 2 से 10 साल की कन्याओं का पूजन करना चाहिए, उन्हें हलवा पूरी का भोजन कराना चाहिए और भेंट देकर विदा करना चाहिए। यदि 9 कन्याएं ना बुला पाए तो 2 कन्याओं का पूजन भी कर सकते हैं। ये जानकारी कैसी लगी है कमेंट कर कर जरूर बताएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।